हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि संपर्क करने के कितने समय के बाद, यानी कि रिलेशनशिप के कितने समय के बाद आपको यूरिन के लिए जाना चाहिए या फिर बाथरूम यूज करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, क्योंकि बहुत सारे महिलाओं के मन में और कपल्स के मन में ये डाउट रहता है कि संपर्क करने के बाद यूरिन के लिए जाना चाहिए या फिर नहीं चाहिए। अगर यूरिन के लिए जाना चाहिए तो कितने देर बाद वो यूरिन के लिए जा सकते हैं। और स्पेशली जो महिलाएं प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके मन में हमेशा ही डाउट रहता है कि रिलेशनशिप के बाद अगर वो यूरिन के लिए चले जाते हैं या फिर प्राइवेट पार्ट को वॉश कर देते हैं तो उनका प्रेगनेंसी रुकेगा या फिर नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे और पुरुष और महिला दोनों के बारे में जानेंगे। आज हम जानेंगे कि संपर्क के बाद पुरुष कब यूरिन के लिए जा सकते हैं और महिला कब यूरिन के लिए जा सकते हैं, क्योंकि दोनों के केस में रिलेशनशिप बनाने के बाद यूरिन जाने का टाइम अलग है, क्योंकि दोनों का जो बायोलॉजिकल एस्पेक्ट या फिर जो बायोलॉजिकल जो गठन होता है वो डिफरेंट होता है। सो पहले हम जानते हैं पुरुषों के बारे में। पुरुषों का जो जेनिटल ट्रैक्ट होता है और यूरिनरी ट्रैक्ट होता है वो एक ही होता है, यानी कि उनका स्पर्म पास करने का जो रास्ता होता है और जो यूरिन पास करने का जो रास्ता होता है वो एक ही होता है। और, और साथ ही साथ पुरुषों का यूरिनरी ट्रैक्ट यानी कि पेशाब करने का जो ट्रैक्ट होता है या फिर जो रास्ता होता है वो ज़्यादा लंबा होता है महिला के तुलना में। सो इसीलिए संपर्क के तुरंत बाद एक पुरुष को यूरिन के लिए नहीं जाना चाहिए, कम से कम 20 से 30 मिनट तक उनको वेट करना चाहिए, क्योंकि रिलेशनशिप बनाने के समय उनका जेनिटल ट्रैक्ट वो उत्तेजित अवस्था में रहता है और वो कॉन्ट्रैक्ट होकर रहता है। अगर रिलेशनशिप बनाने के तुरंत बाद एक पुरुष यूरिन के लिए जाते हैं तो उनका जो यूरिनरी ट्रैक्ट वो ठीक से कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता है या फिर ठीक से संकुचित नहीं हो पाता है और जो यूरिनरी ब्लैडर वो पूरी तरह से एम्प्टी नहीं हो पाता है, इसीलिए उनके यूरिनरी ब्लैडर में थोड़ा सा यूरिन बच जाता है जो कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन करने में मदद करता है। इसीलिए पुरुषों को रिलेशनशिप बनाने के एक लगभग 20 से 30 मिनट तक वेट करना चाहिए और उसके बाद ही उनको यूरिन के लिए जाना चाहिए या फिर बाथरूम यूज करना चाहिए। तो चलिए हम जानते हैं महिलाओं के बारे में। पुरुषों के विपरीत महिला का जो जेनिटल ट्रैक्ट है और जो यूरिनरी ट्रैक्ट है वो दोनों सेपरेट होते हैं, यानी कि उनका जेनिटल ट्रैक्ट अलग होता है और यूरिन पास करने का जो ट्रैक्ट है वो भी अलग होता है। और पुरुषों की तुलना में महिला का जो यूरिनरी ट्रैक्ट होता है वो शॉर्ट होता है, यानी कि छोटा होता है। इसीलिए संपर्क के तुरंत बाद 5 से 10 मिनट के अंदर ही एक महिला को यूरिन के लिए जाना चाहिए, क्योंकि रिलेशनशिप बनाने के समय बहुत सारे बैक्टीरिया जनरेट होते हैं और ये बैक्टीरिया एक महिला के जेनिटल ट्रैक्ट से यूरिनरी ट्रैक्ट तक आसानी से पहुंच सकते हैं। इसीलिए अगर एक महिला संपर्क के 5 से 10 मिनट के बाद यूरिन के लिए जाते हैं तो यूरिन के द्वारा बहुत सारे बैक्टीरिया फ्लश आउट हो जाते हैं और उनका बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का या फिर uti होने का चांस बहुत ही कम हो जाता है। लेकिन जो भी महिलाएं प्रेगनेंसी के लिए प्लानिंग कर रहे हैं उनके मन में हमेशा ये कि डाउट रहता है कि अगर रिलेशनशिप के बाद या फिर संपर्क के बाद पाँच से दस मिनट के अंदर वो यूरिन के लिए जाते हैं तो स्पर्म और सेल पूरा बाहर आ जाएगा और वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकेंगे। लेकिन आपका ये जो कॉन्सेप्ट है वो भी गलत है, क्योंकि संपर्क के बाद जब इजाकुलेशन होता है तो हर इजाकुलेशन में लगभग मिलियंस ऑफ स्पर्म होता है और उनमें से जो भी हेल्दी स्पर्म रहता है और मोटाइल स्पर्म रहता है वो कुछ ही सेकंड से कुछ ही मिनटों में आपके एग को फर्टिलाइज करने में समर्थ होते हैं। अगर फिर भी आप अपना कंसेप्शन का चांस बढ़ाना चाहते हैं तो 10 से 15 मिनट तक आप leg up the wall position कर सकते हैं या फिर आपके कमर के नीचे एक तकिया रखकर सो सकते हैं। इससे क्या होगा ना, काफ़ी सारा डिस्चार्ज और स्पर्म आपके यूटेरस तक पहुंच जाएगा। 10 से 15 मिनट के बाद डेफिनेटली आपको यूरिन करने जाना है या फिर आपके प्राइवेट पार्ट को वॉश करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप काफ़ी हद तक यूरिनरी ट्रैक्ट INFECTION को अवॉइड कर सकते हैं या फिर UTI को अवॉइड कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.